महिला चिकित्सकों की लापरवाही से प्रसव के दौरान बच्चे की मौत, पीरित परिजन प्रसव कक्ष की गेट पर बैठे धरना पर, पीरित न्याय की लगा रहे गुहार, जनपद कुशिनगर के दुरही ब्लॉक सामुदाइक स्वास्थ केंद्र में प्रसव कराने आई म महिला के साथ. प्रसव के दौरान महिला डौक्टरों वननस की घोर लपरवाही के कारण बच्चे की जान चली गई. दिनांक चार फरवरी दो हजार तेस को रातरी दो बजे पीरित शोभा देवी पत्नी नागेंद्र प्रसाद दुदही सामुदाइक स्वास्थ केंद्र मे एद्मिट हुई. और आज चार तारीक को ही दिन के लगभग बारा बजे के आसपास डौक्टर वननस की लपरवाही के कारण बच्चे की मौत हो गई. नाराज परिजनों ने प्रसव कक्ष की गेट पर धरना प्रदर्शन कर उचित कार्यवाही की मान की. पीरित जनपद समय कि आएमठी टोला चोलस है. आप वरे साहिक हमारे जाएमारे सक या कि दीलेवरी चिक है उसके बाद भी हमें इस इस बाद नहीं जो अब इसे फैसे बाद भी नहीं है बच्के उस पाइदा हुगी। भूट रिचो मोट अच्वा मिश्मी अजय कोमने तो ना रिक है पॉल्य तो बताया नहीं आप लोग को को यवासा लेकर आही थी क्या दढ़ा ना में का विदावती है अभी बच्चा कहा है बच्चा अंदर है डेट हो गया है कितने देर पहले के बात है यह सा बारत पांच के दिन में और यह हमसे पैसे भी ली है कितना पांच उरुप्य लिए पोतल लगाने के लिए और मसीन उसीन और कुछ भी जांच नहीं किये लो इसके बाद से हमसे मूम से लगा के पाइप भी घिचवाई है यह ठीक है और कोई भी डाखदर भी नहीं था यहां के अक्सेजन सलेंडर और कुछ भी नहीं है यहां पर बच्चे डेट होने के पाद से मसीन लगाए थे बच कुछ नहीं बताएं हम अपने धिंदारी नहीं ले रहे हैं क्या बोलना है इसको और अभी हमसे बाते हुआ हुआ उनसे ट्रसे आंपने जो होना था वह गया ला परवाई के साथ बोल रहे हैं कि जो होना था मतलब हो गया